Hello students, welcome back to my class. Metal and non metal के लेक्चर नंबर सेवन में हम पहुंच चुके हैं। इससे पहले हमने छः लेक्चर कर लिए हैं, तो जिन्होंने अभी तक पहले वीडियो नहीं देखी है वो एक बार पिछली जो वीडियो है वो ज़रूर देख लें। और अभी हमें मेटलर्जी के चलते हुए तीसरी वीडियो चल रही है। वैसे टोटल तो सेवन हो चुकी है, मेटलर्जी के हिसाब से भी थ्री हम दो वीडियो इससे पहले बना चुके हैं, यानी ये तीसरी वीडियो है। इसके बाद सिर्फ एक वीडियो और होगी, आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो हमने एसिड बेस एंड साल्ट भी कंप्लीट कर लिया है, वो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हो। और इसके साथ ही केमिस्ट्री का दूसरा चैप्टर भी मेटल्स एंड Non Metals हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज हम पढ़ेंगे लास्ट स्टेप जो हमारा रिफाइनिंग था, प्योरीफिकेशन बोल सकते हो या फिर refining of metals. जो प्रोसेस इम्प्योर मेटल से प्योर मेटल ऑब्टेन करने के लिए जो मेथड लगाए जाते हैं, that method is known as refining of metals. तो refining of metals पूछ ले कि what is refining of metals. Refining of metals में क्या बताओगे आप? The process in which we obtain pure metal from the impure metal known as refining of metals. ऐसे प्रोसेस जिन प्रोसेस का यूज करके हम प्योर मेटल प्राप्त करते हैं इम्प्योर मेटल से, वो प्रोसेस क्या कहलाता है? Refining of metals. बच्चों मैंने इस चैप्टर को थोड़ा सा डिटेल करवाया है, एक दो टॉपिक ऐसे होंगे जो आपकी बुक में नहीं मिलेंगे, यानी एडवांस ही करवाया है, तो आप उन टॉपिक को आप स्किप भी कर सकते हो। बट मैंने थोड़ा ये सीबीएसई लेवल के हिसाब से ज़्यादा उठाया है, तो इसके अंदर कुछ टॉपिक्स ज़्यादा एक्स्ट्रा हमने ऐड किए हैं। आपका एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन इन वीडियो से बाहर नहीं आएगा। मैंने इससे पहले acid base and salt chapter करवाया है, पूरा फुल्ली डिटेल में था, एक भी क्वेश्चन उससे बाहर नहीं आएगा और ना ही इससे आएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं refining of metals. उसमें पहला है हमारे पास Liquation मेथड। पहला कौन सा है? Liquation मेथड। नाम से हो रहा है Liquation में थोड़ा सा आपको फील आ रहा होगा लिक्विड का। किसका फील आ रहा होगा बच्चों? लिक्विड का। यानी हमें लिक्विड बनाना है, फिर हमें प्योरिफिकेशन करना है। तो पहले इसको समझिए, थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ, फिर हम इसको पढ़ेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। मैं डायग्राम को बड़ा करके दिखाता हूँ। देखिए बच्चों, यहाँ पे कुछ आपके पास क्या है, एक भट्टी लग रही होगी जो ईंटों की बनी हुई है। देखिए ये जो दीवार है ये ब्रिक्स की बनी हुई है, और यहाँ पे एक स्लोप है। ये क्या आपके पास है? स्लोप है, जिसको हम स्लोपिंग हर्थ भी बोलते हैं। ये जो नीचे है, ये नीचे वाला क्या आपका स्लोपिंग हर्थ है। ऊपर एक पाइप सी लगी हुई है और यहाँ पे आपको एक कंटेनर दिखाई दे रहा होगा। इस कंटेनर के अंदर हम क्या डालेंगे? इम्प्योर मेटल डालेंगे। इस कंटेनर के अंदर हम क्या डालेंगे? इम्प्योर मेटल डालेंगे और यहाँ पे हीट करेंगे। हीट करेंगे तो आपके पास ये तब काम करेगा जब आपके पास है मेल्टिंग पॉइंट जो है मेल्टिंग पॉइंट जो मेटल का है वो आपके पास लो होगा और मेल्टिंग पॉइंट जो है वो इम्प्योरिटी का क्या होगा बच्चों, ज़्यादा होगा, तब ये मेथड क्या करेगा, काम करेगा। यानी ये मेथड कब लगाते हैं liquation method, when the melting point of impurity is higher than melting point of metals. इसका मतलब पहले मेल्ट कौन होगी, जिनका मेल्टिंग पॉइंट कम होगा। मेल्टिंग पॉइंट कम किसका है, मेटल का है। तो मेटल जो है वो पहले क्या हो जाएगी बच्चों, मेल्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे मेटल मेल्ट होगी और मेल्ट होगी तो लिक्विड स्टेट में आएगी और लिक्विड स्टेट में आएगी तो वो फ्लो करना क्या कर देगी, स्टार्ट कर देगी और इस तरह से बहते हुए कहाँ आ जाएगी, नीचे आ जाएगी, जबकि इम्प्योरिटीज ऊपर ही रह जाएगी। इम्प्योरिटी कहाँ रह जाएगी बच्चों, ऊपर ही रह जाएगी। तो ये मेथड क्या कहलाता है, Liquation मेथड कहलाता है। इसमें क्या करते हैं, एक स्पेशल फर्नेंस होती है और उसके ऊपर स्लोप भी बनाया जाता है और जब उसको हीट करते हैं तो जो इम्प्योर मेटल होती है वो टॉप ऑफ फर्नेंस पे रखा जाता है। यानी जो फर्नेंस है उसके टॉप पे क्या रख-, क्या रखेंगे हम, इम्प्योर मेटल रखेंगे और जैसे हीट देंगे तो due to low melting point of metals metal melt first. तो मेटल मेल्ट होगी फर्स्ट, यानी पहले कौन मेल्ट होगी, metal, and it flow top to down, और ये जो मेटल है वो फ्लो करना स्टार्ट कर देगी टॉप टू बॉटम, ठीक है। और we collect the liquid metal at the bottom of the furnace in the container. तो यहाँ पे हम एक कंटेनर लगा देंगे तो सारा आके इसमें लिक्विड, अ, जो मेटल का लिक्विड फॉर्म में है वो यहाँ आकर इकट्ठा हो जाएगा। और यहाँ पे हमें कौन सी मेटल मिलेगी बच्चों, प्योर मेटल मिलेगी, जबकि इम्प्योरिटीज ऊपर ही रह जाएगी, ठीक है। कर लोगे इस तरह से। अब हम देखते हैं Liquation में क्या लिखना था, उसको हम जान लेते हैं। Liquation में क्या है बच्चों, This method is used for refining the metals having low melting point such as tin, lead, bismuth, etc. In metal के लिए यूज किया जाता है जिनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, लो होता है, ये मैंने आपको बता भी दिया। This is based on principle that metal to be refined is easily fusible but the impurities do not fuse easily. सीधी सीधी भाषा में इन वर्ड पे फ्यूज वगैरह इन पे अगर आप नहीं जाओगे तो सिंपल सी बात है कि ये इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि जो मेटल होता है उनका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है और इम्प्योरिटी का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा होता है। इतना आपको ध्यान रखना है। दो लाइन और लिख सकते हो इसके बारे में जो मैंने आपको बोली कि impure metal is placed at the top of furnace and when the heated then the metal melt first and flow top to bottom and we collect the liquid metal at the bottom of the furnace in a container and finally we get pure metals, and in this process impurities are left behind at the top of furnace. तो ये जो तीन लाइन मैंने बोली है ये और ऐड कर दोगे तो Liquation में आपका कोई भी मार्क्स नहीं कट कर सकता। चलिए नेक्स्ट पे पढ़ते हैं। नेक्स्ट मेथड है Distillation. Distillation मेथड कब यूज करते हैं, थोड़ा सा ये आपको बता दूं, लिखने वाला मटेरियल मैंने बहुत कम रखा है बच्चों, तो जो मैं बोल रहा हूँ ना उनको भी अगर इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिखोगे तब आपका टॉपिक क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। इस मेथड को भी आप थोड़ा सा देखिए।
इस तरह से ये इसका डायग्राम बना हुआ है, मैं डायग्राम पे फोकस कर रहा हूँ एक बार। ये डायग्राम बना हुआ है। अब देखिए इस डायग्राम की बात करें तो ये कब काम करेगा, ये तब काम करेगा जब बॉइलिंग पॉइंट ऑफ मेटल जो है वो आपका लेस देन होगा बॉइलिंग पॉइंट ऑफ इम्प्योरिटीज से। अगर आपके पास इम्प्योरिटीज़ का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है और बॉइलिंग पॉइंट मेटल का कम है, पहले तो क्या था मेल्टिंग पॉइंट, तब तो Liquation मेथड यूज करेंगे। अगर बॉइलिंग पॉइंट मेटल का कम है, इम्प्योरिटीज़ का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, तो कौन सा मेथड यूज करेंगे हम, Distillation यूज करेंगे। इसका मतलब क्या है, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा वेपर उसके जल्दी बनेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं बच्चों, डायग्राम में देख रहे होंगे हीट निकल रही है। तो यहाँ पे जो आपकी इम्प्योर मेटल है, यहाँ पे क्या आपकी इम्प्योर मेटल है, इनको हम बॉईल करेंगे तो पहले मेटल आपकी जो है वो उसके वेपर बनना स्टार्ट हो जाएंगे, और उसके वेपर बनेंगे तो इस पाइप से इधर आना क्या कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे, और इन वेपर को हम कलेक्ट कर लेंगे एक कंटेनर के अंदर, फिर उसको ठंडा कर लेंगे तो यहाँ पे कौन सी स्टेट के अंदर आ जाएगा, लिक्विड स्टेट के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पे आपको कौन सी मेटल मिलेगी बच्चों, प्योर मेटल मिलेगी। कौन सी मेटल मिलेगी आपको, प्योर मेटल मिलेगी। तो इस तरह से आप प्योर मेटल इम्प्योर मेटल से ऑब्टेन कर सकते हो, जबकि इसमें भी आपकी इम्प्योरिटीज लेफ्ट बिहाइंड रह जाएगी इस कंटेनर के अंदर, क्योंकि उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, उसके वेपर नहीं बनेंगे, ठीक है। अब इसको हम सेंटेंस में थोड़ा सा देख लेते हैं। This method is used for the purification of volatile metal, यानी जिनके वेपर बनते हैं, such as mercury and zinc. Mercury and zinc के लिए कौन सा मेथड ठीक रहेगा, Distillation मेथड ठीक रहेगा। इसमें क्या लिखेंगे कि impure metal is heated at the flask and the vapour of metals becomes first and the vapour of metals are collected at the another container and finally we collect the vapor of the metals and we get the pure metal. उसको कंडेंस करेंगे, कंडेंस करने के बाद ठंडा करने के बाद वेपर वापस लिक्विड स्टेट में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास, ये इंपॉर्टेंट है आपके, अ, टेंथ क्लास के हिसाब से, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी भी बोर्ड के हिसाब से देखें। Electrolytic refining, ये Electrolytic Refining क्या होता है इसको डिटेल में करेंगे। This is most generally and widely used method for the refining of impure metal. ये जनरल मेथड है, सबसे ज़्यादा यूज करने वाला मेथड है, सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है refining of impure metal. Many metals such as copper, zinc, tin, nickel, silver, gold etc are refined electrolytically. It is based upon the phenomena of electrolysis. ये किस फिनोमिना पे है? इलेक्ट्रोलाइसिस फिनोमिना पे है, यानी इलेक्ट्रोलाइसिस फिनोमिना पे ही हमने एक इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन देखा था। इलेक्ट्रोलाइसिस फिनोमिना पे ही हमने एक क्या देखा था, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन देखा था। इसमें देखिए क्या होता है, तो इसमें मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ अपनी तरफ से।
इसमें क्या करना है बच्चों, एक कंटेनर लेना है और इस कंटेनर के अंदर जिस भी मेटल को प्योर करना चाहते हो उस मेटल का सॉल्यूशन लेना है। जैसे अब मान लीजिए मैं ले लेता हूँ कॉपर सल्फेट, क्या लेता हूँ, कॉपर सल्फेट। और आपको क्या लेनी है, दो रोड लेनी है, एक रोड आपकी थिक होगी और एक रोड आपकी थिन होगी। जो थिन रोड होगी बच्चों वो आपकी प्योर मेटल रोड होगी, थिन होगी वो क्या होगी बच्चों, प्योर मेटल रोड होगी। और जो थिन होगी, सॉरी थिक होगी, वो आपकी कौन सी होगी, इम्प्योर मेटल रोड होगी। एक मोटी रोड लेनी है, एक पतली रोड लेनी है। पतली रोड प्योर मेटल की लेनी है, यानी ये कॉपर की इम्प्योर मेटल रोड है, जबकि ये कॉपर की प्योर मेटल रोड है। जो आपका थिक रोड है यानी इम्प्योर मेटल रोड है, उनको हम कनेक्ट करेंगे पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से। उनको हम कनेक्ट करेंगे किससे, पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से, और नेगेटिव से करेंगे हम प्योर मेटल रोड को। तो ये जो आपकी इम्प्योर मेटल रोड है वो एनोड का काम करेगी, पॉजिटिव वाला, यहाँ पे ऑक्सीडेशन होगी, और जो आपकी थिन रोड है वो कैथोड का काम करेगी। और इस रिएक्शन में क्या होगा बच्चों कि यहाँ पे सॉल्यूशन के अंदर क्या है, कॉपर टू पॉजिटिव है, तो ये कॉपर टू पॉजिटिव क्या होगा बच्चों, नेगेटिव वाले की तरफ अट्रैक्ट होगा, यानी एट कैथोड पे क्या रिएक्शन हो रही है, तो कैथोड पे क्या रिएक्शन हो रही है, कैथोड पे जो कॉपर टू पॉजिटिव है वो दो इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, गेन करेगा और क्या बना लेगा, कॉपर बना लेगा। तो कॉपर क्या होता है, सॉलिड, तो यहाँ डिपॉजिट होना क्या कर देगा, स्टार्ट कर देगा। अगर हम बात करें एट एनोड की, कि एट एनोड क्या होगा, एट एनोड क्या होगा, तो जो आपकी इम्प्योर मेटल रोड है कॉपर, वो आपके पास इलेक्ट्रॉन लॉस करना स्टार्ट कर देगी और वो कन्वर्ट हो जाएगी copper two positive plus two electron के अंदर, यानी ये रोड जो है वो टूटना क्या हो जाएगी, स्टार्ट हो जाएगी। और ये किस में कन्वर्ट हो रही है, कॉपर टू पॉजिटिव में। और कॉपर टू पॉजिटिव सॉल्यूशन से होते हुए कहाँ पे पहुंच रहा है आपके पास है, कैथोड पे। तो आपको प्योर मेटल कहाँ पे मिलेगी, कैथोड पे मिलेगी, जबकि आपकी इम्प्योर मेटल रोड है वो धीरे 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 घटना स्टार्ट हो जाएगी और प्योर मेटल रोड जो आपने थिन ली थी वो अब ऑटोमेटिक थिक होना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पे प्योर मेटल का डिपोजिशन होना क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। और वो सॉल्यूशन में से कॉपर टू पॉजिटिव आयन होते हुए कहाँ तक पहुँच जाएंगे, कैथोड पे। कॉपर टू पॉजिटिव कहाँ से बनेंगे, कॉपर टू पॉजिटिव बनेंगे आपके इस इम्प्योर मेटल रोड से। धीरे धीरे ये खत्म होती जाएगी, खत्म होती जाएगी और लास्ट में सारे copper two positive ion solution से होते हुए कहाँ पे पहुँच जाएंगे, आपके पास कैथोड पे पहुंच जाएंगे। और इनकी थिकनेस जो है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि कॉपर मेटल यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा। तो आपसे पूछ ले कि कॉपर आपका या कोई भी प्योर मेटल है वो Electrolytic Refining में कहाँ पे मिलेगा, तो कहाँ पे मिलेगा बच्चों, वो कैथोड पे मिलेगा। ठीक है, तो ये जो सारी चीज़ें मैंने बोली हैं, अगर आप इंग्लिश में लिख देते हो तो आपके एक बेहतरीन नोट्स आपके क्या हो जाएंगे, तैयार हो जाएंगे। बाकी आप नोट्स बनाने के लिए आप अपनी बुक का भी सहारा ले सकते हो, बट मैंने आपको समझाया कि होता कैसे है, कौन कौन सी रोड होती है, तो एक बार पढ़ के देखेंगे तो I think आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट की तरफ। ये टॉपिक था हमारा Electrolytic Refining. ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए In this method the crude metal is cast into thick rod, यानी इम्प्योर जो मेटल है उसकी थिक रोड बनाएंगे, is made as anodes while the thin sheet of pure metal made as cathode. यानी थिक रोड को तो बनाना है एनोड, थिन रोड को बनाना है cathode. An aqueous solution of some salt of the metal is used an electrolyte. जो मैंने सॉल्यूशन लिया जैसे, जैसे कॉपर सल्फेट लिया था, वो किसका काम करेगा आपके पास है, इलेक्ट्रोलाइट का। On passing the current through the electrolyte the pure metal from the anode dissolve into the electrolyte. तो आपकी एनोड पे ये रिएक्शन हो जाएगी और ये रिएक्शन जो मैंने दिखा रखी है वो कहाँ पे हो जाएगी बच्चों, कैथोड पे रिएक्शन हो जाएगी। और ये कैथोड और एनोड की रिएक्शन मैंने अभी आपको पिछली वाली स्लाइड के अंदर दिखा चुका हूँ, तो आप वैसे दोनों रिएक्शन आप अपने नोट्स में लिख सकते हो। ठीक है बच्चों, तो I hope कि आपको ये टॉपिक भी समझ में आ गया होगा। Electrolytic refining, Liquation या Distillation आए या ना आए समझ में, बट Electrolytic Refining समझ में आना चाहिए क्योंकि ये टेंथ के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक है। ठीक है, नेक्स्ट आपके पास रिफाइनिंग में इतना ही पढ़ेंगे। एक मेथड और होता है जोन रिफाइनिंग। कौन सा मेथड होता है बच्चों, जोन रिफाइनिंग। उसकी मैं चर्चा, अ, शायद मैं नेक्स्ट वीडियो में कर लूँ। बाकी इसके अलावा आपके से कोई मेथड नहीं पूछा जाएगा। जोन रिफाइनिंग के बाद तो कोई भी आपसे टॉपिक नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, यानी रिफाइनिंग में चार मेथड कर लोगे तो बहुत है। थोड़ा सा मैं जोन रिफाइनिंग ऐड करवा दूंगा, शायद यहाँ पे स्किप हो गया, लिखना यहाँ पे नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं Corrosion of metals. Corrosion of metals की अगर हम बात करें तो यानी धातु को है, मेटल्स जो होती है जिसको हम हिंदी में धातु बोलते हैं, मेटल्स को जंग लगना ही क्या कहलाता है, Corrosion of metals कहलाता है। Surface of many metals is easily attracted when expose to atmosphere. जब उसको एटमॉस्फेयर में खुला छोड़ दिया जाता है तो जो मेनी मेटल्स का सरफेस है वो एक्सपोज हो जाता है। They react with air और water present in the environment and form undesirable compounds on their surface. तो वो एयर के साथ और जो वाटर प्रेजेंट एनवायरनमेंट के साथ उनके साथ रिएक्शन करके एक अनडिजायरेबल कंपाउंड बना लेता है जिनको हम चाहते नहीं, और उनके सरफेस पे वो जमा हो जाता है। More the reactivity of metal the more will be the possibility of metal getting corroded. जिनकी रिएक्टिविटी ज़्यादा होगी उनको जंग लगने के चांस यानी कोरोड, कोरोडेड होने के चांस भी क्या रहेंगे, ज़्यादा रहेंगे, वो जल्दी खराब होगी। जैसे लोहा है, आपने देखा होगा पानी के अंदर लोहा है तो उसके ऊपर एक परत आ जाती है, जैसे आप यहाँ पे डायग्राम में देख भी सकते हो, एक हल्के भूरे कलर की, ब्राउन कलर की, लाइट ब्राउन कलर कह सकते हो, उनकी एक परत जम जाती है और वो जो परत होती है वो धीरे धीरे उस मेटल को यानी उस आयरन को खाना क्या कर देती है, स्टार्ट कर देती है, और उस प्रोसेस को हम कोरोजन बोलते हैं। शायद आपने जो पहला चैप्टर किया है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उसमें आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, इसके बाद इधर भी आप एक, अ, गाड़ी देख रहे होंगे जिसको आपने, अ, <coughs> सॉरी बच्चों, जो आप जनरली छकड़ा गाड़ी बोलते हो, उसमें भी जब आपका यूज ना हो, काफ़ी टाइम तक पड़ी रहे, तो वहाँ भी उन जो लोहे का मटेरियल उसमें लगा होता है वो धीरे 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 ख़राब होना क्या कर देता है, स्टार्ट कर देता है।
Corrosion of metal में हमारे पढ़ना है corrosion of iron. Corrosion of iron की बात करें तो iron corroded readily when expose to moisture and gets converted with a brown flaky substance called rust. जो हल्के ब्राउन कलर की जो परत आती है उस पर, उसको हम क्या बोलते हैं, रस्ट बोलते हैं, यानी जंग बोलते हैं। This is also called rusting of iron. Iron जो है वो ऑक्सीजन के साथ और वाटर के साथ, इनके साथ रिएक्शन करके एक कंपाउंड बनाता है आयरन ऑक्साइड, जिसको हम बोलते हैं रस्ट या फिर रस्टिंग ऑफ आयरन। इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है F E two O three. इसका फॉर्मूला क्या होता है? F E two O three into X H two O. ये फॉर्मूला किसका होता है बच्चों? रस्टिंग ऑफ आयरन का होता है। किसका फॉर्मूला होता है? रस्टिंग ऑफ आयरन का फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये इसका कलर कैसा होता है? ब्राउन कलर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो नेल लगी हुई है, नेल का कलर जो हम लेके आते हैं वो नहीं ना, एक वुडन का कोई पीस है उसमें बहुत सारी नेल आप डायग्राम में यहाँ पे देख सकते हो, और उनका जो कुछ कलर जो है वो चेंज हो गया है। ये मतलब क्या हो गई है, कोरोडेड हो गई है। बाहर रहने के कारण एटमॉस्फेयर के अंदर जो मॉइस्चर है, एयर है, उनके साथ रिएक्ट करके इन्होंने एक कंपाउंड बनाया है, जिसके कारण उसके ऊपर ब्राउन कलर की पच जमी है, और वो कंपाउंड है आयरन ऑक्साइड, और उसका फॉर्मूला आपको बता दिया। इसी को हम रस्टिंग ऑफ आयरन बोलते हैं, ठीक है। अब क्या-क्या मेथड्स हैं, कैसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन से। तो corrosion of metals can be prevented by coated the metal surface with a thin layer of paint, varnish और ग्रीस। या तो आप उस पर ग्रीस लगा दो, क्योंकि ग्रीस या ऑयल लगाने से क्या होता है कि जो मान लो ये सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर अगर आपने कोई ऑयल या ग्रीस लगा दिया, जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया, तो ये जो आपका वाटर वेपर्स है, मॉइस्चर है, वो मॉइस्चर इसके साथ कॉन्टैक्ट नहीं कर पाएगा इस सरफेस के साथ है, क्योंकि ये जो आपका वर्निश है, ग्रीस है या पेंट है, वो इसके बीच में एक लेयर आ जाएगी जो आयरन के साथ कॉन्टैक्ट नहीं होने देगी, जिसके कारण रस्ट आने से कुछ टाइम तक बचा जा सकता है। जब पेंट ख़राब हो जाएगा तो फिर आपका दोबारा से पेंट करना पड़ेगा, और फिर भी अगर आपने संभाल नहीं की, पेंट उतरने के बाद भी आपने दोबारा से पेंट नहीं किया, तो आपका फिर आयरन जो है वो रस्ट होना क्या कर देगा, स्टार्ट कर देगा। Iron is protected from rusting by coating it with a thin layer of another metal which is more relative, more reactive than iron. आप ऐसे भी कर सकते हो, इस मेटल के ऊपर एक ऐसी मेटल की, जैसे आयरन की ये मतलब पीस है मेरे पास, तो उसके ऊपर रिएक्टिविटी सीरीज में जो मेटल ऊपर आती है उनके ऊपर एक लेयर लगा दें, तभी बचा जा सकता है। This prevent the loss of electron from iron because the active metal loses electron in preference to iron. क्योंकि अगर हमने आयरन से ज़्यादा रिएक्टिविटी मेटल्स की परत लगाई है तो आयरन इलेक्ट्रॉन लॉस नहीं करेगा, तो वो कंपाउंड नहीं बनाएगा। उसके बजाय आपके जो रिएक्टिविटी हाईली रिएक्टिव मेटल्स की जो परत लगाई है वो इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, पहले वो कंपाउंड बनाएगा, ठीक है।
इसका मतलब क्या होगा कि मतलब ये अपने आप को सेक्रीफाइस करेगा। ये जो हाईली रिएक्टिव मेटल, जैसे मान लो मैंने ये जो ऊपर परत लगाई है ये मैग्नीशियम की लगाई है, तो मैग्नीशियम क्या कहेगा भाई अगर आयरन तक पहुंचना है, ये जो मतलब ओ टू आ रहा है, ऑक्सीजन आ रहा है और वाटर आ रहा है, मॉइस्चर है एनवायरनमेंट के अंदर, उनको ये मैग्नीशियम कहेगा भाई नहीं मैं अपना बलिदान दूंगा, मैं अपना खुद त्याग करूंगा, तभी आप आयरन के सरफेस तक पहुंच पाओ। यानी आयरन की क्या कर रहा है, सुरक्षा कर रहा है, जैसे हमारे लिए इंडियन आर्मी कर रही है। वैसे इंडियन आर्मी को फिर से हम सल्यूट करते हैं क्योंकि उसी के कारण ही हम ढंग से सांस ले पा रहे हैं, हमारे लिए वो सेक्रीफाइस कर रहे हैं। जैसे आयरन के लिए मैग्नीशियम की परत जो हमने लगाई है वो सेक्रीफाइस कर ले, इसलिए यहाँ पे इसको सेक्रीफाइस प्रोटेक्शन भी बोला जा सकता है। क्या बोला जा सकता है बच्चों? सेक्रीफाइस प्रोटेक्शन या सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन। तो इसका ये नाम भी आप ध्यान रख सकते हो, वैसे तो आप टेंथ के हिसाब से नहीं है, बट सेक्रीफाइस प्रोटेक्शन भी बोल सकते हो। उन्होंने त्याग किया, बलिदान किया, इनको पहुंच, बलिदान देने के बाद ही आप आगे आ सकते हो, यानी आयरन तक पहुंच सकते हो। ज़्यादातर जो होता है zinc is commonly used for covering iron surface of iron. Iron surface जो होता है आयरन का, उसको कवर करने के लिए जनरली किसका यूज किया जाता है, जिंक का। The process of covering of iron with zinc is called galvanization. बस यही पूछेगा आपसे, what is galvanization, very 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 important. ये आपसे बहुत बार एग्जाम में पूछा जा सकता है। गैल्वेनाइजेशन क्या होता है कि आयरन के रस्ट को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, उस आयरन के सरफेस के ऊपर एक हाईली रिएक्टिव मेटल की लेयर डिपॉजिट करवा देते हैं, और अगर वो लेयर हम जिंक की लगा दें, जनरली तौर पे यूज भी जिंक की करते हैं, अगर वो जिंक की लगा दे तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, गैल्वेनाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, गैल्वेनाइजेशन। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है सेकंड, सब ध्यान से लिखेंगे, ध्यान से सुनेंगे, इसको याद करेंगे, फिर भी कोई प्रॉब्लम रहती है तो डिस्कस करेंगे। Very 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 important galvanization, ठीक है। तो इसमें आपको क्या बच्चों, मैं आपको जहाँ पे ज़्यादा जोर दे रहा हूँ, जैसे मैंने कैल्सिनेशन एंड रोस्टिंग पे बहुत ज़्यादा जोर दिया, फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस और मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड पे मैंने जोर दिया, अब मैं गैल्वेनाइजेशन पे ज़्यादा जोर दे रहा हूँ। जिन पे मैं ज़्यादा जोर दे रहा हूँ या मैं जो ये कह रहा हूँ कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, डेफिनेटली आपको याद करने पड़ेंगे। अगर आपको ये टॉपिक डिफिकल्ट भी लग रहे हैं ना, तो आप इनसे दूर भाग नहीं सकते, क्योंकि ये एग्जाम में आने वाले हैं। और आपको लगता है पहले से पता है कि ये एग्जाम में आएंगे, तो फिर हम इसको वीक क्यों छोड़ें, हम इनको याद क्यों नहीं कर रहे, हम इनको समझ क्यों नहीं रहे, क्योंकि डेफिनेटली एग्जाम के अंदर आपको मिलेंगे। अगर ये टॉपिक भी कर लेते हो तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। ये मेरा आपसे मतलब रिक्वेस्ट है, कुछ भी कहो, रिक्वेस्ट मान लो या कैसे करके आपको ये टॉपिक तो करने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें रस्टिंग को प्रिवेंट करने के लिए बाय एलोइंग, यानी एलोय मिलाना। एलोय क्या होती है, <coughs> दो या दो से ज़्यादा मेटल को या फिर मेटल के साथ कई बार नॉन मेटल को भी कंबाइन करके जो सब्सटेंस बनाया जाता है, जो कंपाउंड बनाया जाता है, वो क्या कहलाता है, एलोय कहलाता है। वो क्या कहलाता है बच्चों, एलोय कहलाता है। Some metal when alloyed with other metals become more resistant corrosion. जब दो मेटल को आपस में मिलाकर एक सब्सटेंस, एक कंपाउंड तैयार किया जाता है जिसको एलोय कहते हैं, तो एलोय ऐसे बन जाती है जिनको जल्दी से जंग नहीं लगता।
जल्दी से जंग नहीं लगती। When iron is alloyed with chromium and nickel it form stainless steel. बस ये भी याद करें, स्टेनलेस स्टील पूछेगा। स्टेनलेस स्टील में क्या क्या होता है? स्टेनलेस स्टील में वैसे तो बहुत होते हैं, पर तीन जरूर ध्यान रखेंगे, आयरन, क्रोमियम और निकल। आयरन, क्रोमियम और निकल, इनको मिलाकर एक एलोय बनाई जाती है और उस एलोय का नाम क्या है? Stainless steel. <coughs> सॉरी बच्चों, this is resistant to corrosion and does not rust at all. तो यहाँ पे जो आपके ये हमने स्टेनलेस स्टील बनाया है इस पर जंग नहीं लगता। अच्छा, स्टेनलेस स्टील का एग्जाम्पल वैसे तो डायग्राम में दिख रहे होंगे, फिर भी जो हमारे, अ, आजकल घर में नल लगाए हैं, क्योंकि जो भी घर पे मकान बनाता है उस पर टंकी जरूर बनाता है, पानी आपको हर जगह चाहिए, किचन में भी चाहिए, बाथरूम के अंदर भी चाहिए, और जहाँ आपका मेन गेट है वहाँ आते ही आपको, अ, वॉश बेसिन चाहिए, वहाँ पे भी आप लगाते हो। तो ये जो लगे होते हैं लगभग, या तो आप स्टील के लेके आते हो या फिर स्टेनलेस स्टील ही ज़्यादातर आप यूज कर रहे हो। ठीक है बच्चों, स्टेनलेस स्टील के बर्तन भी आप यूज करते हैं, इनको जंग नहीं लगता। ठीक है, स्टील आयरन और जिंक का होता है, ध्यान रखें। स्टील क्या होता है? आयरन जिंक का होता है। और स्टेनलेस स्टील क्या होता है? आयरन का, क्रोमियम का और निकल का होता है। आयरन का और क्रोमियम का और निकल का होता है। ठीक है, इसमें एक एलोय का टॉपिक है, शायद मैं आपको करवा भी दूं कल के लेक्चर के अंदर। Next, to decrease rusting of iron certain anti rust solution are used. इनको रोकने के लिए एक कई बार सॉल्यूशन भी डालते हैं, जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं स्प्रे हम कर रहे हैं, तो ये क्या करता है, एंटी रस्ट होते हैं। ये कैसे होते हैं बच्चों? एंटी रस्ट होते हैं। ठीक है, for example solution of alkaline phosphates are used as anti rust solution. जो अल्कलाइन फॉस्फेट के सॉल्यूशन होते हैं उसको एंटी रस्ट सॉल्यूशन यूज करता है। बस इतना ध्यान रखना है, इसमें कोई आपसे ज़्यादा नहीं पूछेगा। ये आपके पास लेजर क्लीनिंग टेक्नोलॉजी होती है, इनके बारे में आपको ज़्यादा नहीं जानना है। लेजर का यूज करके उससे क्लीन करके हम उस पर जो रस्ट लगा हुआ हटा देते हैं और उसके ऊपर जल्दी से दोबारा से जंग नहीं लगता है। इसको हम बोलते हैं लेजर क्लीनिंग टेक्नोलॉजी। क्या बोलते हैं? लेजर क्लीनिंग टेक्नोलॉजी। ठीक है, इनके बारे में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है। अगर हम बात करें Corrosion of aluminum की, किसकी बात करें बच्चों? Corrosion of aluminium. Due to the formation of a layer of aluminium oxide, और एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है बच्चों A L two O three. When expose to moist air, यानी नमी वाली एयर में, the aluminium metal loses its shiny very soon after use. यानी बहुत ही जल्दी अगर उसको, अ, यूज करें, खुला छोड़ दें, अ, नमी वाली एयर के अंदर, तो उसकी जो शाइन होती है एल्यूमिनियम की, जो चमक होती है वो घट जाती है। The aluminium oxide layer is very tough and prevents the metal underneath from further corrosion. और ये जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड की परत आपकी भले ही शाइन को कम कर रही हो, पर ये जो परत है ये परत उसको कवर कर लेती है बाकी एल्यूमिनियम को, ताकि एल्यूमिनियम जो है वो ज़्यादा ख़राब ना हो, बाकी एल्यूमिनियम है उसको जंग ना लगे, उसको ज़्यादा कोरोजन ना हो। ठीक है, क्योंकि जो आपकी जो नमी वाली एयर है उसके पास इतनी एबिलिटी नहीं होती कि वो एल्यूमिनियम ऑक्साइड लेयर को पास कर दे। वो एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर को क्या कर दे बच्चों, पास कर दे। समझ में आया? तो एल्यूमिनियम खुद ही अपनी रक्षा कर लेता है। एल्यूमिनियम क्या करता है कि अब आपसे कई बार ये पूछ लिया जाता है क्लासेस वगैरह के अंदर कि एल्यूमिनियम को जंग क्यों नहीं लगता? जंग तो लगता है, वो पहले जो थोड़ा सा एक लेयर बन जाती है, बाद में ये नहीं लगता है, इसलिए हम कहते हैं कि एल्यूमिनियम को जंग नहीं लगता, एल्यूमिनियम को है वो ख़राब नहीं होता। तो इसका कारण क्या है कि जो एल्यूमिनियम है वो नमी वाली एयर के साथ रिएक्शन करके एक कंपाउंड बनाता है, उस कंपाउंड का नाम याद रखना है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जैसे उसमें था आयरन ऑक्साइड और फॉर्मूला भी, और एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला बता दिया मैंने ए एल टू ओ थ्री, और वो उसके ऊपर एक लेयर बना देता है जो बाकी एल्यूमिनियम जो बचा हुआ है उसको प्रोटेक्ट करता है। और क्यों प्रोटेक्ट करता है? क्योंकि जो नमी वाली एयर है उसके अंदर इतनी क्षमता नहीं होती, इतनी एबिलिटी नहीं होती कि वो एल्यूमिनियम ऑक्साइड वाली लेयर को पास करके एल्यूमिनियम तक पहुंचे, तो इससे आप एल्यूमिनियम है वो फर्दर खराब नहीं होता है। अब बात करें कॉपर की। When a copper object remains in a damp air for a considerable time, the copper reacts slowly with carbon dioxide and water of air to form a green coating of basic copper carbonate. अब ये ध्यान रखेंगे कि कैसे कलर आएगा, इस पे ग्रीन कलर आएगा। कैसा कलर आएगा? ग्रीन। ये जरूर ध्यान रखें। उस पे कैसा था आयरन पे? ब्राउन, और इस पे कैसा आएगा? ग्रीन। ठीक है, ये कलर भी बहुत बार पूछ लिए जाते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में। ये ग्रीन आएगा और उसका फॉर्मूला क्या होगा, जो बेसिक ऑफ कॉपर कार्बोनेट बनेगा, तो कॉपर कार्बोनेट हो गया सी यू सी ओ थ्री और एक बनेगा कॉपर हाइड्रोक्साइड। ये होता है उस सरफेस के ऊपर। Since copper metal is low in the reactivity series, the corrosion of metal is very very slow. जल्दी से तो खराब नहीं होगा जंग, या हम के सॉरी कॉपर, यानी जंग नहीं लगेगा कॉपर को, जल्दी से रस्ट नहीं आएगा, खराब नहीं होता है, कोरोजन नहीं होता है। रस्ट तो सॉरी उसको बोलते हैं आयरन वाले को। तो ज़्यादा जल्दी से इस पर मतलब कोरोजन नहीं लगेगा, क्योंकि इसकी जो रिएक्टिविटी होती है, हमने देखा होगा जब रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी थी तो रिएक्टिविटी सीरीज के अंदर जो कॉपर है वो हाइड्रोजन से नीचे रहता है। कॉपर के बाद आता है silver, silver के बाद आता है गोल्ड, गोल्ड के बाद आता है प्लेटिनम। तो ये इनको जल्दी से मतलब जंग नहीं लगता है। गोल्ड को तो ना के बराबर ही है, केवल एक ऑक्साइड के लिए उसी पे बनती है। बट कॉपर जो है वो रिएक्टिविटी कम होने के कारण टाइम लगेगा उसको, और उसके ऊपर भी एक लेयर बन जाती है और वो ग्रीन कलर की लेयर होती है, और उसका फॉर्मूला भी आपको स्पष्ट दिख रहा होगा, हाईलाइट करके मैंने दिखा रखा है। नेक्स्ट देखिए corrosion of silver. Silver ornaments gradually turn black, इसका भी कलर ध्यान रखेंगे, ये कैसा हो जाता है? Black. Due to the formation of thin silver sulphide layer A G two S, silver sulphide layer A G two S on their surface and silver is said to be tarnished. तो इस तरह से silver को भी लगता है, इसका भी कलर ध्यान रखेंगे कैसा हो जाएगा, ब्लैक, ग्रीन, ब्लैक, ब्राउन, ये कलर आपको ध्यान होना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, thank you बच्चों।